वाशित कनग उलिराज मेरे प्रोग्रém स्टोरी-Lाइन स्टोरी-Lाइन 360 मार्शों में हॉस्ट मुमल से नब स्टोरी-Lain 360 मरूची मग अपेतरान करये कि इरानी सेक्योरिटी फोर्सस इनिम्याची कि जो पाकिस्ताने सरा और्ष कनग बुता बलोचेस्ताना आई है आसरा दो कसानी जाग गवंडो बीरान बुतागा और से टपी बुतागा इस यह जो ऐसे एरान है जस्टिफिकेशन हमेशी के आप बलोच मिलेटरिंट सानी सरा और नाशरकारी ग्रूप पे सरा यह हमला कनग बुता है जबके जो हमला बुता है एक मीजाईल और ड्रोन और शे वसीले ची जो ऐसे और्ष कनग बुता इस यह आसरा सिविलियन्स हम नुकसान माली और जानी बुता इप में और्ष कनग ची जो ऐसती जो पड़ोसी मुलके सारी आ एतमाद है जो रगभी लेकिन मगेंद इस यह आसी राशून बुता है जो इदेगा असकरी राशून में बुता है जो रद्य अमल पीदा कि और ट्वेटर भी बी यह इदेगा मीडिया और जग्या मगेंदे के जो इंटरनेशनल इभी इजो और शे जो हमले इस यह त्रोन दी लवजां को इरजनक बुता है दफ जाई हुदूद एलाफ वर्जी बुता है इस यह सरा आये जोश्ते कि में त्रोनली लवजां इस यह इरजनी और इरानी नाजमिल उमूर वजारते खार्जी आहम तलब करनक बुता है अनुई इनों की अपडेट ही अद्का कि तहराना कि जो पाकिस्ताने सफीरे सफीरी आ वाहम वातर लोटाईने गे अनौंसमेंट करनक बुता दफ्तर खार्जी गुष्टे कि पाकिस्ताने वत्वा की एलाफ और शी और इनाकाबले कबूले और इसे संगीन नताइज अत्क करना संगीन नताइज चीबूत करना असकरियत असकरी रद्धे अमल बीत का इदूई म करनक बुता दसबंदी करनक बुता और गोशागुता के चुशी कोई भी गामगेज जूरगमाभी के अमायाची अमन खराब भी और मगंदी के पाकिस्तान अगो या बलुचिस्तान अगो और एक खित तया जो इसनी चीने वती इंटरस्ट यसना सीपै कारोबार आईए जो मतासिर भी पमिश्काई है या केमी जी एट रियक्शन ही अथका और दूमी निमगेंदी के पीसरे के मजन वजीर मुस्लिम नूने सदर जो शेहबाज शरीफ साहबी आईए निमगाची भी एक रद्दे हमाले अथका और आईए गुश्ता के अमसाएगी ब्रादरान मुलक कनाना एहम गोश्ता के और शेची में दूस्ती और शरी जो तालुका था इह खराबा और इस ये फाइदा कर साभी नवी ते और आईए गोश्ता के मुश्ता के मुखलिसी गप उतरान और बामानी गप उतरान ने वहादे जरूरती अमें गप जो इस ती चीने निमगाची जो वजारते खारज है आई निमगची हम करना बोता लेकिन जो दफ्तर खारज है मैं गेंदे आई निमगची त्रोंदी रद्यामल पिदा की सफीर हम वातिर लोटाई नक बोता और गोश्ट पाकिस्तान की जो सफीर तहराना मौझूदे आभी वापिस कहते पाकिस्तान जो दफ्तर खारज है बया ने जो प्रीफिंग या यह गोश्ट पाकिस्तान इरान निमगची वाथी फिजाई हद बंदे जो हिलाफ वर्जी बोता इस यह मुझमत अकंती और इस यह आसे रहा दो मासूम जाग वीरान और सैट अपी बोता गा दफ्तर खारज हम गोश्ट के इ इनान उस्तमानी प्लैटफॉर्म में सर भी मुलकात भूगा गया दोरो चैनल्स पचा जब सिफारत काना पचा गोड़ा परचा एपैमे एक्शन जूरा गोता अलमाई शियर रियक्शन हम कहते हैं दफ्तर खारज है पाकिस्तान इनिमगची आउलिय तहरान और इरानी वज पामगे चैस काना गोता इशियर एहतिजाज रिकॉर्ड करने गोई सफीर जब वातर लुटा इनिता गोड़ इशियर मतलब ही के वती एहतिजाज हत रूंदिया पाकिस्तान रिकॉर्ड करनते मगेंदी के एपैमे जब खिलाफ वर्जी भी है इशियर जो रियास्ती जो अटमी मुलके सरा कने दूही मुलकाने मफादे तु कने यक निमगा ओल्रिडी मगेंदी घजजाय फ़्री जो मुसलिम ます म'M यह अल्रेडी एक कशिर चिल्ले आमाची दूमी निम्गा मगेंदी के पाकिस्तानी सरह एवड़ी और और शकनागा अगा नाशरकारी और शकना नाशरकारा निगरोधारे कनेगे वास्ता बुता है यह कोशिस थी बूओ अगई यह पाकिस्ताना आईसोलेट करनेगे और इसता जौइन करनेगे आमिर लटीफ साब तजिया का आई वश्यद करनेगे प्रोग्राम है गुलिशारो का ये वाहदा मारा जो अनको था आमिर लतीफ साहबा जो के तज्या का रहे गुमा गपुतरान कने और एरान ने नेमगाची जो फिजाई हदो बंद हिलाफ वर्जी करना गुता आई ये बाबता जोस्त गपुतरान कने आई गुमा सर ये जो बलोचिस्तान में और जो ड्रोन हमले हुए हैं मीजाईल हमला हुआ है इरान की जाने से इसको आप कैसे देखते हैं और ये इंटरनेशनली अब इरान के इतना जवाब दे है कि वो इस तरह का अगर स्टेप ले रहा है जबके हमारे मुलक में इंतिखाबात की तैया हो रही है जी देखें आपने बिल्कुल दुरूस कहा ये एक इंतहाई संगीन इशू है जो इस वक्त सामने आया है और इसके दो एहम अस्थर जो है वो इसके पहलू है एक पहलू जो है वो इसका पाकिस्तान की इंटरनल सिकरूटी से है एक जानेब देखिए पाकिस्तान जो है वो उसके मशर्गी बॉर्डर जो के इंडिया के साथ मिलता है और वहां जहरी बात एक बहुत बड़ी प्रेजन्स है और पाकिस्तानी और इंडियन फोर्चिस की और वो बॉर्डर भी अक्सर आगर देखें आप तो लाइन अफ कंट्रोल से डिस्टर्ब होता रहता ह फिर पाकिस्तान का जो बॉर्डर अगवानिस्तान के साथ है उसके हाला आपके सामने हैं कि पाकिस्तान मसलसल जो है वो क्रॉस बॉर्डर जो टैक्स है उनका एक निशाना बन रहा है तो इस मौके पे ये एक नया फ्रंट खुलना जो है वो पाकिस्तान के लिए बहुती तश्वीश का बाइस है पाकिस्तान की इंटर्नल सेकुरिटी के लिए अच्छा दूसी अगर इसको इंटर्नल सिकूरिटी के मैटर पे देखें तो ये इरान के लिए भी कोई ने अच्छा शबून नहीं है कि इरान जो कि अर्रेडी एक दुनिया भर में जो है वो एक सियासी और एकनॉमिक तनहाई का शिकार है और वो अपने पड़्ोस में जो कि इसके पाकिस्तान जिसके साथ उसके तारेखी तालु काथ है और हम सब को पता है कि पाकिस्तान को तस्थीम करने ओला इकमाम मुझाण में पहला मुझा फिर ये यह ता international पहलू है वो भी कम खतरनाक नहीं है कि जो इस वक्त गज़ा में situation है जिए और जिसमें जो है वो जहरे के एरान एक तरह से फरीक है और पूरी जिए दस्तों गरेबान जो है वो हुए हुए है तो आपने देखा कि इसकी international implications है और इसको महसूस करते हुए चाइना ने सबसे पहले दोनों मुमालिक से जो के पाकिसान इरान दोनों का दोस्त है दोनों मुमालिक से बिल्कुल दुर्स तोर पर तहमल से काम लेने की अपीड क हैं क्या है ऐक तरफ हम कहते हैं कि इस तरह क्या हमला हुता है और दूसी तरह हम देखते है अफगानिस्तान के साथ भी हम साथ बढ़ाते हैं लेकिन वहां से भी हमें ध्रैक्स ही मिलते हैं तो क्या वज़ूआतerson के पाकिसान पर एक मौत हो नहीं होता है और लो हैं के बार-भार कहते हैं कि हमारे हमसाएए मुलक है और हम उनके साथ अच्छे तालुकाद चाहते है इरान को एक तवील अर्से से एक शिकायत है और वो यह इलजाम लगाता है कि उसके जो मशिर्टी पिलोचिस्तान हम लोग कहते हैं तो वहाँ पे जो भी एक उसके अलैज़ी की तहरीक है या उनको जो एक जाशतगर्दी का सामना है मुबयना तोर पे उसके जो टांडे हैं वो पाकिस्तान के सरहदी आलाकों से मिलते हैं और जेशल अदल जिसको वो एक सो कॉल तंजीम है जिसको एरान ग्लेम करता है इन सारे इसमामलात के लिए तो उसके पीछे उसका ये एक तारीखी बैक ग्राउंड है जो वो मसलसल एक कहा है कह रहा है और अब भी उसकी जो सरकारी मीडिया ने खबर जारी की और बात में उसे हटालिया गया वैब साइट से उनका क्लेम है कि उन्होंने जेशल अदल के जो है वो शकाने पर हमला किया तो ये मतलब मैं समझता हूँ कि एरान का कोई बहुत मदबूत मौकफ नहीं है पाकिस्तान को भी ऐसी शकायात अगवानिस्तान से भी है पाकिस्तान को ऐसी शकायात इंडिया से भी है पाकिस्तान को ऐसी शकायात इरान से भी है लेकिन पाकिस्तान ने कभी कोई ड्रोन अटैक अगवालिस्तान के अंदर नहीं किया हाला कि एक पूरी मालूमाद मौजूद है कि किन किन सुबों में और किन किन जगों पर ट्रिटीपी जो है वो है मौजूद है तो इरान को तहरान की हकूमत को ये समझना चाहिए कि ये एक नेया फ्रैंट खोलना उसके लिए ठीक नहीं है उन्होंने जिस तरह इराक में हमला किया पिछले चंद दिन पहले और उस पे उन्होंने यही कहा कि ये कोई इसराइल का जासुसी मरकस था जबकिर इरान का कहना य और पाकिस्तान में भी जो उनका अटैक हुआ उसमें भी दो बच्चे जो है वो शहीद हो गए और कुछ तीन लोग और सिविलियन है वो जखनी हुए तो यह जो इंटेलिगेंस बन्यादों पे हमेशा ड्रोन अटैक किये जाते हैं इसमें बड़े पेमाने पे जो है वो गल् हुआ इससे डिक्रीज नहीं होता है तो एक तरह से एरान को पाकिस्तान को जुश्मन मना कर कोई बहुत अच्छा पाइदा नहीं मिलेगा बलके उसकी जो सियासी और इसकी जो इंटरनेशनल एलियनेशन जिसको कहते हैं हमके आइसोलेशन है जो उसकी उसको जो है वो हमने देखा बहुत इमेजियेट उनका रियाक्शन आया है उनके इंटरेस्ट पे कितना नुकसान हो सकता है अगर दोनों तरफ बात चीट प्रॉपर नहीं होती और इस चीज़ को यहीं पर रोका नहीं जाता देखिए दुनिया एक गलोबल विलिज बन चुकी है अब ऐसा नहीं हो सकता कि अगर दो मुमालिक के दरमिया जंग हो तो उसके बाकी दुनिया इस्टरब नहीं हो तो जाहरी बात है कि चाइना की दोनों मुमालिक से बहुत अच्छी तालुकात है उच्छा रिलेशन्शि है वो है इसी तरह चाइना जो है वो उसका इरान का बहुत बड़ा खरीदार है तेल का और गैस का तो यनि इसके दिए चाइना के दिए बिल्कुल ये कशीद की उसके फाइदे में नहीं है और ना सिर्फ चाइना के बलके सबसे पहले ये पाकिस्तान और इरान के फाइदे लेंगे किसी सालिशी के लिए जो सेकुरिटी कंसर्ण्स एक दूसरे की उसको बहुत अमदा तरीके से जो है वो और हमी केमली जो है वो रिजॉल्व किया जा सकता है आमिर सब लास्ट वेशिन हम से कि पाकिस्टान ने बढ़ा खुल के बताया है पूरी तरह से कि पाकिसटान देशचतगर्दी के खिलाफ है और हर तरह की कारवाई मेंगे कोई भी मुलक हो चाए अमेरिका हो और अफज सानसी हो बोलिए अबहुत तरहा Persian के खिलाफ बीर इता क क्या है कि अगर एक हमसाय मुलकथे दूसरे हमसाय मुलक चाहिए किक्तमाद में चाहिए कि इस तरह का हमला अगर हो रहा है और पहले सूरा जो मुलकद कना है इसको इसको मालूम ही नहीं है और सिविलि律 इस पे शिकार होते हैं दो है और आप देखें के जो ही हुआ जिसका हमें डरता की अभी इस्तला ये भी है की पाकिस्तान ने एरान तफिषितकों भी जो भी जो है जो है वो जाने के लिए कह दिया गिया है तरजमाने दफ्टर फारजा ने कंफर्म कर लिया है ये तो वही हुआ जिसका हमें ड़ता कि ये सिच्वेशन एक जाने मुसल्म मालिक जो है वो गज़ा में इस्राइली अग्रेशन को रोकने की कोशिश कर रहे हैं और दूसी जाने एक गलत एकदाम से गलत कदम उठाने से जो ही जान के सिच्वेशन जहां तक है जाहर है पाकिस्तान एक एड़नी कुवत है वो इतनी असानी से एक इस तरह की एरिस्ट्राइक को उसके लिए हदम करना भी मुश्किल है तो फिर अगे में तोबरह करूंगा कर एक सिच्वेशन जो है इसको डी ऐसकिलेत करना चाहिए ओर पहां को इस्ते एड़न को बढ़'ve लेड़ करनी चाहिए जी बहुत बहुत शुक्रिया। जी बहुत शुक्रिया। जी बहुत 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 शुक्रिया। जी बहुत बहुत शुक्रिया। जी बहुत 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 शुक्रिया। कल्चिर किसी अद्टक मिलता है वहां भी हमारे बलोची भाई रहते हैं और यहां भी इस पैट के अंदर भी बलोची भाई है लेकिन इसके बावजूद वहां से इस तरह अटैक होना यह बहुत बड़ी अलार्मिक बात है और इस पे बहुत ज़्यदा रिजेंटमेंट पाई जाती है पाकस्तानी पांग के अंदर और इस पे बड़ी रिजेंटमेंट पाई जाती है पाकस्तान के अधारों के अंदर और इरान ने यह बहुत बड़ी हमाकत की है और मुझे नहीं समझ जा रही कि एरान के जो पलिसी साथ हैं वो किन के हाथो में खेल रहे हैं और किस के कहने के उपर उन्होंने ये हमार्कत किया है और आज जरूरत इस बात की है कि इस एक्शन का बरपूर तरीके से जवाब दिया जाए ताकि आइदा के लिए अफगानस्तान हो भारत हो एरान हो या कोई बितरीन फौज है और एक बितरीन इंटेलिजिंस है और इस तरह नहीं हो सकता कि कोई भी शेक्स उठे और वो मुझाहिल हमला करते हैं जल्फिकार सब आप नहीं समझते कि पाकिस्तान ने तो हमेशे एक पीस का मेसेज दिया है खासतर पर अपने नेबरिंग कंट्री के पाकिसान अब क्या समझते हैं किस तरह का रद्य अमल देना चाहिए अगर पाकिस्तान असकری नौयत का रद्य अमल देती है तो ये खिते के लिए कितना खतरना को सकता है देखें इसका बर्पूर जो आप देना चाहिए बिलकुल कोई माज़र थाना रविया नहीं होना चाहिए बर्पूर जो आप देना चाहिए और ये देखें जब बाचीत हो सकती थी सारे आप्शन खुले हुए थे तो फिर इस तरह समझ से बाहर है कि जिस तरह एरान ने किया है और एरान के दारों ने किया है ये बिलकुल समझ से बाहर है मैं समझता हूँ कि बर्पूर जो आप देना चाहिए पबलिक का सेंटीमेंट आप सोशल मीडिया पर जाएं पबलिक बहुत इस पर रिजीदा है कुस्से में है आमाद्थी और सब के सब ये बितालबा कर रहे हैं कि इसका बर्पूर जो आप देना चाहिए जिए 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 बिड़ भी निस्टरब होगी, बंदो जेगी, और फिनेंशली भी मिक्सान होगा, और फिस्ट से बड़ी बात यह है, कि पाकिस्तान हमेशा इरान के साथ खड़ा रहा है, मुख्लिफ होकाद में खड़ा रहा है, और आज यह सूरत आज जब होगी, तो उसके बाद पाकिस्त सबर ताहमल से काम लेना चाहिए, तो आप नहीं समझते कि हर बार यह सबर ताहमल पाकिस्तान करता है, और जो नेबरिंग कंट्रीज हैं, वो इसको फौर ग्रांटेड लेती हैं, दिप्लोमेटिक लेवल पे ऐसी होता है, यह लेंगविज ऐसी होती है, कि सबर ताहमल से का लेना चाहिए, बात्चीद करनी चाहिए, एक दुस्ते कि एजादी का ख्यावर तो यहां भी बात्चीद पहले नहीं होनी चाहिए थी, अगर वो देशतगर्दी के खिलाफ भी कारवाई कर रहे थे, तो कवानीन, इंटरनेशनल कवानीन क्या कहते हैं, कि पहले हमसाई को आत्माद में नहीं लेना चाहिए, आप बिलकुल सही कह रहे हैं, यह बात्र तो खुले हुए थे, सारी चीज़ें तो खीक थी, अब यह सारा, सारे डिप्लोमेटिक चैनल भी खुले हुए थे, लेकिन तजारत भी हो रही थी, तो यह सारी बाते हो सक्ती थी, बात चीज़ हो सक्ती थी, लेकिन यह समझ से बाहर है कि इस लेवल पर जा के एक्षिन करना, यह बिलकुल समझ से बाहर है। और रिजेंटमेंट दे दी, रदे अमल दे दिया, डिप्लोमेटिक लेवल पर भी दे दिया, और परसली भी पाकिस्तान से इसका आ रहा है, मेडिया के अंदर भी आप देखरी, तो अगर एरान इस पे माज़त नहीं करता, तो फिर लास्मी बात है कि पाकिस्तान भी इस प दूए निमगा ची गपोतरान वो अग लोटी, लेकिन अमें गपोतरान हमले ची भी सारी अगव लोटी तगा ता, अज्चमा गेंदी के बैानात हमें पिदा का, कि नाशिरकारी खिलाफा ए जोहद करना नगउता, ए और श करना नगउता, और इपे में गाम गेचेस करना लेकिन इंटरनेशनली लॉज अभी गोशनती के वादी कि कोई अगर नाशिरकारी है बुंजली आईये सरा जो ते अब मुसाइगे मुलके तो कही इतलात यस्ती गोड़ सफार्ती लेवल गोमा गपोत्रान भीती और जो इंटेलिजेंस सताय सरा गपोत्रान भी थी लेकिन मगें दी के इरान ही निमगा थी प्रायर एच भी जो ऐसे इंफॉर्मेशन दैग ना भुता क्या चुशी कारवाई कन गए और इश्यची पाकिस्तान मासुम जाना ना तावान रस्ता बलोचिस्तान है योडश भुता और जो इसते नुक्सानात जानी और माली नुक्सानात भी भुतागा शमा गपोत्रान जुल्फिकार राहट सावे भी इश्यच को तन थी एदा मगवंडी ब्रेक की जूरी ब्रेक वातिर का है मारे इदिगे गैस्ट जोईन करने थी गुलिचारों का मारा जुएन को ता वजाहत मसूद साबत अज्यच कारे आए गुमग अपोत्रान करने और जुसकने के एराने ए जो और शे आए वती मफादादन तुका बुता है और आपकिस्ताने स्वावनिटी आई है कॉम्प्रमाइस को ता शे सराई है कॉमेंटर आप इस तरह का मीजायल हमला करना ड्रॉन हमला करना हमसाय मुलका जबके पाकिस्ताने हमेशा पीस की दावत दिये तमाम जो नेवर्स हैं उनको आप नहीं समझते के अपना एक एंटी टेररिस्ट बयानिया सेट करने के लिए पाकिस्तान की सॉवरिनिटी को और भी बहुत सी जगों पर यमन में होसियों को सपोर्ट कर रहा है मैं इसको एंटी टेररिस्ट नेरिटिव की बजाए जो एरान के एक्सपैंशनिस्ट एमबिशन्स हैं इरादे हैं उनके साथ जोड़ता हूं जो बहुत ही नाइंसाफी की बात है कि पाकिस्तान जैसे हमस जो मिडल इसमें कर रहे हैं आपके इल्म में होगा उन्हों ने अभी जो है वो एराक में भी हमले किये हैं यानी पास दारान ने मिजराइल एटैक करना और ड्रोन एटैक करना पाकिस्तान की टारिटरी पे इस एपसीलूटी अनकालवार और एंड बिलीव कि जो पाकिस्ता पाकिस्तान की गवर्मिन ने फौरी तोर पे फैसला किया है विजिन लेस्टन 24 आवर्स के अपना जो इंबेस्टर है तहरान में उसको रीकॉल कर लिया है और एरानी इंबेस्टर अपने ही मुलक में थे विजिट कर रहे थे उसका गया कि अभी आप तश्रीफ नहीं लाइ है हमारा मगर्बी जो बॉर्डर है अफगानिस्टान के साथ वो बड़े प्रिकेरियस शकल में है अपाकिस्तानी उफवाच मकाबला कर रही है वहां से हमलावर होने वाले तालबान गरोहों का ऐसे में एरान का जो हम्ड़ा जो है वो पाकिस्तान के लिए जतना बजाहर न कर रही है लिक distorted in the video तो फिले कि फो इसको टैशल अदर के हैड़क्वार्टर कर दें रहाए here,ifications ऑनता पाकिस्तान गफिर उने पाकिस्तान की हॲंग्ध को अगाह करना चाहिए था और पर पाकिस्तान की घद्ल का 10मल देखना है था पाकिस्तान को तो रिकॉर्ड है कि एरानी की हकूमत के साथ एंटी टर्रिस्ट सिर्गर्मियों में तावन ही हमेशा किया है पाकिस्तान में मैं समझता हूँ कि जो इस वक्त मिडल इस में हो रहा है ये एरान की तरफ से पाकिस्तान को उसमें उल्जाने की कोशिश है क्योंकि इरानी इलगाती हैं इस जिमन में जो उनके हाँ जो सौथ इस्टन सिस्टान वगारा के जो इलाके हैं वहाँ पे जो नौन शेयो लोगाबाद हैं उनके कि ये सौजी अरब पाकिस्तान और इनाचिन स्टेट्स का मुश्तर का कोई प्लैन है मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान के कोई अजाइम इरान के हवाले से टरिटोरियल हैं हमारी इंटरनाशनल बॉर्डर है और हमेशा से जो है वो अच्छे हमसायों जासे तालुकात रहे हैं लेकिन ये उनका इरान के अंदर की नजाम की जो तो कि हम भाला कर दोस्त मुलक उसको क दियोकरिसी है जो अपनी सब कमुनिटीस को जिस्ट्रस कर दे ही नहीं सकती है तो उनके हाँ को बेचैनी है तो अपने मुलक के अंदर उसमें निप्टे ना पाकिस्तान की टारिश्टी पे आना इस इस आउट्रेट अग्रेशन इस इस इन एक्ट आप अग्रेशन और वो हमने मिजालों से टैक की ए और हमने लिए कर दिया है फोड़ा चीज को बाप कर दिया फोड़ान के बिलकुल ना काबल कबूल इरान को खुद कितना नुकसान है कि जब के हम देखतें कि पूरी दुनिया से इसको सैंक्शन के भी सामना है वो जो है अपने बैपार अपना कारोबार नहीं कर सकता और यहां से अब वो पाकिस्तान के साथ भी दुश्मनी मोल ले रहा है और अगर असकरी बन्यादों पर पाकिस्तान रिटालियेट करती है तो उसका कितना नुकसान होगा खिते में और खास दौर पर एरान को बेश्क पाकिस्तान इस वकित दाखली बहरान का शकार है और मौशी हाल भी अच्छी नहीं है लेकिन इरान पाकिस्तान को अंडर असकरी बन्यादों पर है तो वह इरान की अमेरी अपनी रहए मैं दुबारा दोहर देता हो वहीं तर्यागे में लेकिते हैं और आखासितान iron को मेरा उनकोशी कि पाकिस्तान जो है वो मिलिटारी ली एरान के मुकाबले में ना सिर्फ ये कि बहुत ज्यादा ताक्तवर है बलकि ये भी कि पाकिस्तान कुछ प्राया स्टेट नहीं है पाकिस्तान जो है नास को पाकिस्तान को जो है वो दुनिया ने डिनांस कर रखा है एरान पे तो आपन से पर्माया ना के सैंक्शन्ट हैं इरान जो है वो एक इनहराफी रियास्त के बिला जाता है इंटरनाशनल कामेटी आफ नेशन्स में तो इरान को आप प्रिया सर्मारी है इरान के लिए इसमें ज्यादा नुक्सान है लेकिन मैं ये अर्ष करूँगा कि तो इस तरह की टेज होती है उनका वीजन टेनल वीजन होता है वो एक खास हथ से पार एक नहीं सकते उनका ये खाल होगा कि पाक्सान जो हो शायद रिटैलियेट करने या इसका स्क्वेर रिस्पांस देने का अहल ही होगा बहुत अच्छा मैस्जिग दिया गया है जो अंबस्टर को रिकाल कर कर दिया गया है और इसके अंबस्टर साथ से कहा गया है कि अब भी अपने वतन ही में जश्रीफ रखें बद्टेश चुट पिगिंग जिए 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 मोर कैटेकोरिकल रिस्पांस टू इरान हावरवर आइवट नोट जस्मैन ही समझता कि मिलिटैरी फिरहाल जो है वरत पाकिसान की अपना जो जो शुबा ब्रॉटत बारे भी जो है, वहाँ में जैस्त क्रस्काटडी के वाकियात हो रहे हैं वहां पे उसको आगर बढ़ाने की कोशिश करें, पाकिसान की जास्ट इंबस्ति निए, हमें पाकिसान को क्या जूश्त पर्ई है को आइज तरिक्ट विदी पाकिसान को पर्वोग कर रही है. वजहांच सब्ञेकितनी अलार्मिंग सिच्वेशन है कि तमाम चैनल मौजूद हैं और सफारत खाने बहाल थे लेकिन पहले एकिमाग में नहीं लिया गया? यह चैनी अलार्मिंग सिच्वेशन है? है कि अभी हमारे निग्रान वजीर यासम साहब और अल्वा काकर साहब वो वर्ल्ड एकनामिक फोरूम पे गए हुए हैं एक रुस पहले वो इरान के वजीर खार्जा से मिले हैं ये किनी तो ओरते जो 15 दिसमबर को इरान में हमला हुआ है रिपोर्टिली उनके कोई 11 सोल्जर जो है वो मारे गए हैं वो यकिनन जीरे बहस आया होगा इस मुलाकात में उसके जब इतनी आला सथा पे हमारे वजीर आसम के साथ राप्ता माजूद था एक दिन पहले तक तो इरान की तरफ से इस तरह क्या जो मैं समझता हूं कि बहुत ही नान जुडिशित कह लिए गयर क अगली वाला जो जो एकदाम है यह थाबत करता है कि एरानी रियासत जो है वो खुद को अभी किसका जनिया में समझ लिए है मैं ही समझता कि यह इरान के हक में यह बात जाए पाकिस्तान की इंटरनेशनल सत्य पे भी पोजिशन बिल्कुर साउंड है और पाकिस्तानी रिय अमन है वो बहुत ही एक रिस्पॉंसिबल रियासत की तरह से बिहेव किया है पाकिस्तान की रियासत जो हम देखें के चीन के वजारत जो वजारत फॉरण मिनिस्ट्री है वहां से भी जो है यही कहा गया के ताहमल से काम लिया जाए और ऐसा कोई एकदाम ना उठाया जाए तो जो दोनों मुलक और खास तोर पर खिते में अमन और जो इस्तेहका में उसको खराब करें अच्छा पाकितान का हमसाया मुल्क है बड़ी ताकत है इस वकि दुनिया की तब मैशत का जो उसका वालियम है जो दुनिया में सबसे ज्यादा है उनकी तरफ से यह बहुत अच्छा मैसेज है लेकिन इस मैसेज का पाकिस्तान की बजाए जो कहना चाहिए अडरेसी या मु अच्छा पाकिस्तान की वाइलेट की गई है और जो भी क्लेम इरान की कि नीम रियास्ती समाई ऑफिशल न्यू सोर्स जो कुछ इतलाद दे रहे हैं तो यह तो इस न आउट्राइट एक्ट आफ अग्रेशन जो इरान ने किया है तो मैं तीन की पजवीज को मुनासिब अग्रेशन जो इना चाहिए एरान को कि यह करने का काम नहीं है जो जो कलम इलाव ने उठाया है वह बहुत ही ना मुनासिब है जो इंटरनेशनल टेर्टी बार्टियूस होते हैं इंटरनेशनल बार्डर होता है यह नेशन स्टेट के लिए फार्ट लाइन होती है एक इन स नहीं है तो पूरी तरह से वेल कंसिड़र्ट अटैक किया गया है जी ऐसे बलोचिस्तान के हवाले से आखरी क्वेस्टिन आप से पूछना चाहिए कि बलोचिस्तान इस वक्त अल्रेडी जो है वो दाखली और बेरूनी जो देशत कर दिये उस से जो है वो जूच रहे लड पूरी तादाद में जो है वो उनके साथ जोड़े हुए है इस तरह से बलोचिस्तान पर आप नहीं समझते एक और बोज आ गया है और अब सर पर हमारे इलेक्शन भी हैं आप दूस फर्मा रही हैं बिल्कुल इन्टखाबाद हमारे बिल्कुल सरते हैं इरान वालों के दूसे इन्टखाबाद आपको पताई है ना जी तरह से होते हैं उनके हां तो सेलेक्शन होती है वो हो जाएगी हमारे मिर्ट में जो उस से कहीं ज्यादा जम्हूरी नौम के क्रीब इन्टखाबी अमल होता है हमारी मईशत जो है वो जड़ा कड़े हदा से गुजर रही है और हमें अफगानिस्तान की तरफ से टैर्रिस अटैक्स का सामना है हमारी इफ़ाद जो है वो उदर एंगेज हैं और हमारा मश्री की हमसाया जो है उसके साथ हमारे तालुका रिव आप सब दागर इत्र लाए आव्ट मैंस्टांस स्क्राओ ह relaxer जोडे स्वेरद टेटिता होगी झावग उजरशा Rigip di Be जो किया है उसे जो है वो से पाकिस्तान को अप छिर्फ अपनी सर्थे पर जाने के बजाए इसे एक बैर उले कWAMी में तब्रिजए करना चाहिए चोकि इरन गाना जाता है अपनी सर्थेंच करने में प्रॉक्सिस तराने में और दूस्वे मुलकों में जो है वो अदम इस्था काम पैदा करने के जिए जी बहुत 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 शुक्रिया वजाहत मसूत साभ गपोतरान शमा इश्पतन थी आए गोशेगूता के पूरा-पूरा हक अस्ति पाकिस्ताना लिटैलियेट करेंगे लेकिन पाकिस्ताना लिटैलियेट असकरी बुर्यां दिस्था करना लूटी आलबता इंटरनेशनल फॉरम जवती एतिजाज रिकॉर्ट करना है ना गलूटी इंटरनेशनली पाकिस्तान बनिस्बत इराने स्ट्रॉंग है आई ये जैसे यूरोपियन मुमालका न गुमा हम दूसी ऐसी मिडली स्ट रही का पे भी जिसी दूसी ऐसी लेकिन एरान मगेंदी बाजे सैंक्शन सानी सामने और बाजी मुल्क जो ऐसी एराने गुमा नावश है लेकिन आई बावजूर्ट बदा हमसाए मुलके गुमा इपे में रवाई एक्टियार करना बाज जैसे अलार्मिक सिचुएशन है और बलोचिस्तान और बाजे जी रहां को देंपान है आई जो अमनों इमनी है जाओ रहाला और बाज खराबा लेकिन आई पदा मगेंदी के हमसाए की मुलका चीपे में और्श भी आई दूकर दू मासूमें जागा नहीं जिसी जिन्द ज झालार्मिक सिचुएशन है